राधे राधे सभी भक्तों को। तो भक्तों देखिए, आज के भोग के दर्शन कर लीजिए। हमारे कान्हा जी ने आज किस चीज़ का भोग लगाया है। ये है शिमला मिर्च की, भरवा शिमला मिर्च की सब्जी, ये उड़द की दाल, मक्खन, दही, खीरा, गुड़, इन सब चीज़ों का जो है हमारे कान्हा जी ने आज भोग लगाया है। तो आप भी इस भोग के दर्शन कर लीजिए। जब कान्हा जी हमारे भोग लगा लेते हैं, हमारी yugalsarkar भोग लगा लेती है, तो ये जो भोजन है, ये भोजन जो है वो अमृत समान बन जाता है। इस भोजन को हम जो है पूरे घर के भोजन में मिला देते हैं, तो जो हमारा खाना है वो एक अमृत के समान बन जाता है। तो भक्तों, मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगी कि जिस प्रभु ने हमें इतना दिया है, हमें खाने को दिया है, हमें भी अपना जो हम खाना खाते हैं उससे खाने से पहले हमें प्रभु को ज़रूर याद करना चाहिए। प्रभु से आग्रह करना चाहिए कि हे प्रभु, आप भी खाना खा लीजिए, आप भी भोग लगा लीजिए, फिर देखिए आपका भोजन किस प्रकार से अमृत बन जाता है। हम प्रभु से सारे दिन कुछ ना कुछ मांगते रहते हैं, जरा सी भी हमें कुछ दिक्कत होती है, हे प्रभु ये दे दे, हे प्रभु वो दे दे, और हम उस प्रभु के लिए सिर्फ हम क्या कहते हैं, खाने से पहले क्या हम उस प्रभु को याद नहीं कर सकते? क्या हम भोग नहीं लगा सकते जिस प्रभु ने ये सारा संसार बनाया है? हम, और हम हर वक्त उस प्रभु को जो है पूरे संसार का ध्यान रखना पड़ता है। और हम सिर्फ इतना नहीं कर सकते कि जब हम खाना बनाएं तो उस प्रभु को एक बार भोग लगाएं। भोजन करने से पहले हमें प्रभु को अवश्य याद करना चाहिए। देखिए फिर किस प्रकार से आपके घर में सुख, शांति और समृद्धि रहती है। राधे राधे, हरि बोल।